Hello everyone, this is Zero Chemistry. I hope आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। हम लोग यहाँ पर पेपर सॉल्व कर रहे थे आपका उत्तराखंड वन दरोगा के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं। 20 जुलाई 2021 Shift टू का पेपर हमने स्टार्ट कर लिया था। पहला पार्ट इसका कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आज इसका सेकंड पार्ट हम करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आज के लिए क्या होने वाला है आपके पास, where is the Bandara water harvesting methods found. तो बंदारा जल संचयन की जो पद्धतियां हैं वो कहाँ पाई जाती हैं, और मैंने आपसे कहा था वाटर हार्वेस्टिंग की जितनी भी टेक्निक्स आपको याद रखनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बंदारा जल संचयन जो है यहाँ पर कहाँ पर पाई जाती है, तो ये आपकी पाई जाती है महाराष्ट्र में। कहाँ पर पाई जाती है? महाराष्ट्र में पाई जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर what is the product of component of the force in the direction of the displacement and the magnitude of this displacement called। यहाँ पर बात की जा रही है विस्थापन की दिशा में बल के घटक और इस विस्थापन के परिमाण के गुणनफल को क्या कहा जाता है। तो विस्थापन है हमारे पास, फोर्स है, डिस्प्लेसमेंट है, और फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों एक डायरेक्शन में लग रहा है। उनका यहाँ पर हमको क्या निकालना है, उनके जो क्या है यहाँ पर मैग्नीट्यूड है, उनके मैग्नीट्यूड का यहाँ पर प्रोडक्ट अगर हम निकालते हैं तो वो क्या निकल कर आएगा हमारे पास, तो वो हमारे पास निकल कर आता है यहाँ पर वर्क। तो ये चीज़ हमारे पास किसके बराबर आने वाली है, वर्क की, जो उस पर वर्क डन होता है, किया गया कार्य होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, National Institute of Disaster Management is located in, जो क्या है हमारे पास राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान है, वो कहाँ स्थित है, तो वो यहाँ पर स्थित है आपके न्यू दिल्ली में। कहाँ स्थित है? न्यू दिल्ली में स्थित है। कौन स्थित है? National Institute of Disaster Management, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। In an ecosystem the autotrophs occupy the trophic level. कौन सा ट्रॉपिक लेवल यहाँ पर जो है वो ऑटोट्रॉप्स ऑक्यूपाई करते हैं, कौन सा पोषी स्तर यहाँ पर कौन ऑक्यूपाई करते हैं, जो स्वपोषी है। स्वपोषी कौन सा पोषी स्तर यहाँ पर ऑक्यूपाई करते हैं। मैंने आपसे कहा था कि ये जो पोषी स्तर है आपके पास ट्रॉफिक लेवल्स हैं, आपको यहाँ पर याद करनी है। I hope आपने याद कर लिए होंगे। तो इसका यहाँ पर option number C right answer होने वाला है। फर्स्ट जो यहाँ पर क्या होता है ट्रॉफिक लेवल, उसको कौन ऑक्यूपाई करता है, ऑटोट्रॉप्स यानी कि स्वपोषी उसको ऑक्यूपाई करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Minamata, Minamata disease is related to, Minamata रोग जो है वो किससे संबंधित है, कौन से प्रदूषण से संबंधित होता है, वायु प्रदूषण से, जल प्रदूषण से, ध्वनि प्रदूषण से, या फिर मृदा या भूमि प्रदूषण से यहाँ पर होता है। तो आपको पता होना चाहिए जो मिनामाता रोग होता है वो वाटर पॉल्यूशन यानी कि जल प्रदूषण से यहाँ पर संबंधित है। तो ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखें, ये आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है आपके लिए। ये वाला क्वेश्चन देखो, what is the resistance of a resistor when a battery of EMF 10 volt, battery का ईएमएफ कितना है, 10 वोल्ट यहाँ पर है, and internal resistance 3 ohm, internal resistance कितना है यहाँ पर 3 ओम है, is connected with a current of 0.5 ampere flowing in the circuit, ठीक है। और उस सर्किट में कितना यहाँ पर करंट बह रहा है, 0.5 एम्पियर यहाँ पर करंट बह रहा है। तो यहाँ पर बात की जाए तो क्या क्या चीज़ें हो रही हैं यहाँ पर। <clears throat> यहाँ पर सबसे पहले उसने बोला कि बैटरी जुड़ी हुई है, तो बैटरी का ईएमएफ दे रखा उसने, बैटरी का ईएमएफ 10 वोल्ट दे दिया उसने, ठीक है ना। और रेजिस्टेंस यहाँ पर बोल दिया उस बैटरी के लिए, यहाँ पर रेजिस्टेंस दे दिया उसने 3 ओम। बात करें यहाँ पर किस चीज़ के लिए, यहाँ पर करंट कितना है, करंट यहाँ पर फ्लो हो रहा है 0.5 एम्पियर। अब वो पूछता हमसे कि इसमें कितना यहाँ पर क्या हो रहा है, आ, इसका प्रतिरोध कितना वाला कितना होने वाला है, रेजिस्टेंस कितना होने वाला है इस रजिस्टर का। तो हमको पता है यहाँ पर V equal to I R होता है, सबको पता है V equal to I R. अब यहाँ पर रेजिस्टेंस हमको पता करना है, जो रेजिस्टेंस है, बट यहाँ पर क्या है, बैटरी जुड़ी हुई है, बैटरी का यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस भी है। तो यहाँ पर हमारे पास, और यहाँ पर वोल्टेज की जगह हमारे पास क्या ले लेंगे हम, यहाँ पर ईएमएफ ले लेंगे। तो ई मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर ई की जगह ई ले लेता हूँ, आई मेरा उतना ही रहने वाला है, आर की जगह पे मेरे पास क्या आ जाएगा, आर प्लस स्मॉल आर आ जाएगा। इतना कर लेंगे सब। यहाँ पर से हमको अब ये आर निकालना है, तीनों चीज़ें हमें पता है। यहाँ पर ई की वैल्यू 10 है, आई की वैल्यू यहाँ पर 0.5, 0.5 को मैं 1/2 लिख सकता हूँ, 1/2 कैलकुलेशन आसान हो जाएगी हमारे लिए। आर की वैल्यू हमको निकालनी है, यहाँ पर स्मॉल are की वैल्यू उसने 3 ओम दे रखी है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो दो, दो इधर चल जाएगा तो 20 हो जाएगा। तो यहाँ से मैं आगे सॉल्व कर लेता हूँ, 20 इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरे पास, आर प्लस थ्री हो जाएगा, आर प्लस थ्री यहाँ पर आ जाएगा। और इस आर को मैं यहीं रहने देता हूँ, 3 को ले जाता हूँ इधर, तो यहाँ पर मेरे पास 20 माइनस थ्री कितना हो जाएगा, 17 ओम आ जाएगा, किसके बराबर, आर के बराबर। तो आर की वैल्यू मेरे पास कितना आने वाली है यहाँ पर, 17 ओम आ जाएगी। कर लेंगे इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी में आपको 17 ओम देखने को मिल रहा होगा, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। कर लेंगे इस क्वेश्चन को, आसान से हो जाएगा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, <coughs> आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आपके लिए। ये वाला क्वेश्चन देखो, which of the following includes primarily crustaceans, क्या है, crustaceans and protozoans in an aquatic ecosystem. अब ये बात आती है कि क्या कह रहा है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक क्रस्टेशियाई और प्रोटोजोन निम्नलिखित में से किसमें शामिल होते हैं। तो अब ये पता हो हमको ये क्रस्टेशियन क्या होते हैं, प्रोटोजोन्स क्या होते हैं। देखो क्रस्टेशियन क्या है, ये छोटे छोटी चीज़ें हैं, छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनमें क्या होता है, अंदर से मुलायम रहते हैं, अंदर से तो मुलायम रहते हैं, जो बाहर से क्या होते हैं, बाहर से सख्त रहते हैं, उनको कहा जाता है क्रस्टेशियाई। प्रोटोजोन एक प्रकार के क्या होता है, स्मॉल यानी कि बहुत यूनिसेलुलर जीव होते हैं, ठीक है ना, ये जो मूवमेंट ज़्यादा हो नहीं पाता इनके कारण, ठीक है। तो इसमें छोटे छोटे जीव हैं। अब बात करते हैं इसमें ये कहाँ किस में शामिल होते हैं। अब ये क्वेश्चन हमसे क्या पूछता है कि ये जो क्रस्टेशियाई हैं और ये जो प्रोटोजोन है ये किस में शामिल होते हैं। ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर दिए गए हैं, पेरीफाइटन, नेक्टन, न्यूस्टन्स और यहाँ पर बात कर रहा है प्लैंकटन। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर डी आपको देखने को मिल रहा है प्लैंकटन, तो ये चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं, यहाँ पर प्लैंकटन के अंतर्गत आती हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाने वाला है। अगर <clears throat> यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है, ये भी आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है। इसको देखो, which of the following term is used to denote the cells which become structurally and functionally specialized and lose the ability to divide. यानी कि क्या है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस पद का उपयोग उन कोशिकाओं को दर्शाने के लिए किया जाता है जो संरचनात्मक और कार्यात्मक रूप से विशिष्ट हो जाती है, उनका स्पेसिफिक वर्क हो जाता है। यहाँ पर फंक्शन भी क्या होता है, स्पेसिफिक हो जाता है, यहाँ पर स्ट्रक्चर भी स्पेसिफिक हो जाता है और विभाजित होने की क्षमता खो जाता है। अब उनके पास विभाजित होने की कोई क्षमता नहीं रह गई है, अब वो विभाजित होने की क्षमता खो चुके हैं। तो इस तरीके के जो यहाँ पर सेल्स होते हैं, हमको पता है उनको कहा जाता है क्या, परमानेंट सेल। क्या कहा जाता है उन्हें यहाँ पर, परमानेंट सेल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, which of the following hormones regulates the basal metabolic rate. अब यहाँ पर बात आ गई, ये बेसल मेटाबॉलिक रेट क्या होता है। बेसल मेटाबॉलिक रेट का मतलब यहाँ पर हमारे जो रोज की मर्रा की काम करने की क्षमता होती है, हम कितना वहाँ पर क्या करते हैं, कैलोरी बर्न करते हैं अपने बॉडी की, तो उस चीज़ को यहाँ पर रेगुलेट करने की बात कर रही है। यहाँ पर किस चीज़ का बात हो रही है, उस जो हमारा क्या है कैलोरी हम यहाँ खर्च करते हैं रोजमर्रा के जीवन में अपने किस चीज़ के लिए, जो हमारे सारे कार्य हैं, जो हमारे को जरूरी काम है हमारे को, उनको पूरा करने के लिए जितनी कैलोरी यहाँ पर खर्च होती है उसी को हम कहते हैं यहाँ पर बेसल मेटाबॉलिक रेट। और उस चीज़ को कौन सा हार्मोन यहाँ पर रेगुलेट कर रहा है, उस हार्मोन का हमारे यहाँ पर नाम बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए में आपको देखने को मिलेगा थायराइड हार्मोन जो है ये बेसल मेटाबॉलिक रेट, जिसको कि हम बी एम आर भी कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में बी एम आर कहा जाता है, इसको यहाँ पर रेगुलेट करने का काम करता है। तो कौन रेगुलेट करता है, आपका थायराइड हार्मोन जो है वो रेगुलेट करता है। आई थिंक आपको समझ में आ चुका होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखें, अगला क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, which of the following blows over peninsular India during summer months. प्रायद्वीपीय भारत में गर्मी के महीनों के दौरान निम्नलिखित में से किसके झोंके चलते हैं। तो किसके झोंके चलते हैं गर्मी के महीनों में, तो यहाँ पर बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, सब ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम, उष्ण उपोष्ण कटिबंधीय पूर्ण जेट धारा जो होती है उसके यहाँ पर झोंके चल रहे होते हैं। ये वाला आप लोग याद कर लेना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखा जाए, ये क्वेश्चन आपके लिए आउट ऑफ सिलेबस है, इसको देखो, which of the heavy atom elements are used in nuclear fission. तो नाभिकीय जो विखंडन है उसमें कौन से भारी परमाणु तत्व का उपयोग यहाँ पर किया जाता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन नंबर ए में आपको देख रहा है यूरेनियम, प्लूटोनियम या लिथियम, तो लिथियम यहाँ पर से कट जाएगा, लिथियम हट जाएगा यहाँ से, यूरेनियम लिथियम हट जाएगा, लिथियम तो हल्का होता है काफ़ी, ऑक्सीजन भी काफ़ी हल्का है इनके कंपैरिजन में, और आपके पास ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सिर्फ बच पाता है। तो यूरेनियम, प्लूटोनियम एंड थोरियम ही वो हैं जिनका प्रयोग नाभिकीय विखंडन के किया जाता है, नाभिकीय विखंडन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे यहाँ पर कह, क्या कह रहा है, which among the following cell organelle contains chromosomes. निम्नलिखित में से किस कोशिकांग में गुणसूत्र होते हैं।
साइटोप्लाज्म में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, न्यूक्लियस में या फिर न्यूक्लियोलस में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपको देखने को मिलता है, न्यूक्लियस, नाभिक। नाभिक में आपको क्या देखने को मिलते हैं, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है, कर लेंगे इसको। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, what is the full form of LEISA, L E I S A, इसका पूर्ण रूप क्या है? तो यहाँ पर बात करें आपको जो ऑप्शन नंबर सी देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर सी में क्या कह रहा है, ऑप्शन नंबर सी में आपसे कह रहा है low external input and sustainable agriculture, यानी कि <clears throat> लो एक्सटर्नल इनपुट का मतलब क्या हुआ कि आप क्या दे रहे हैं, आप इसमें जो लेबर फोर्स है वो कम दे रहे हैं, आपके पास ज़मीनें कम है, आपके पास नेचुरल रिसोर्सेज कम है, उनका यूज करके कम क्या है आपके पास यहाँ पर, क्या कह रहा हूँ, लो एक्सटर्नल इनपुट की जो एक्सटर्नल इनपुट है वो कम है, वो कम डाल के भी तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर एग्रीकल्चर कर पा रहे हो, तुम्हारे को प्रॉफिट हो रहा है अच्छा खासा वो <clears throat> तो उसको हम क्या कहने वाले हैं यहाँ पर, low external input and sustainable agriculture कहने वाले हैं कि आपने लेबर फोर्स भी कम लगाया, आपके पास नेचुरल रिसोर्सेज कम थे, आपके पास पूंजी भी कम थी, वो सब चीज़ आपने करने के बावजूद आप क्या कर पा रहे हो यहाँ पर अच्छा एग्रीकल्चर <coughs> आउटपुट निकाल पा रहे हो, आप अच्छा प्रॉफिट कमा पा रहे हो, तो उसको हम कहने वाले हैं यहाँ पर low external input and sustainable agriculture. Option number C यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखें क्या होने वाला है, which of the following is an example of in situ converse conservation. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थानीय इन सीटू संरक्षण का उदाहरण है? और ये क्वेश्चन हम आई थिंक पिछले पेपर में भी आया था। ठीक है, हमने वहां पर भी डिस्कस करा था किस तरीके से इसको याद रखना है। तो अगर यहाँ पर क्या होता है, अगर जो यहाँ पर क्या है हमारे पास, जिस स्पीसी का हमको क्या करना है, संरक्षण करना है, जिस स्पीसी का, जिस प्रजाति का हमें यहाँ पर संरक्षण करना है, अगर हम उसको उसका एनवायरनमेंट प्रोवाइड करा सकें, जैसे एनवायरनमेंट में वो रहता है, खुले एनवायरनमेंट में उसको प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर हम वो जैसे जंगल में उसको छोड़ दिया हमने, जंगल कहाँ छोड़ पाएंगे, आ, जैसे नेशनल पार्क में पूरा आपके पास जंगल ही जंगल, खाली कहीं भी दौड़ सकता है वो, ठीक है, खुला छूटा हुआ है। जैसे बाघ की बात कर रहे हैं हम, तो बाघ को पूरा खुला छोड़ सकते हैं हम पूरे जंगल में, ठीक है ना। तो नेशनल पार्क के अंदर उसके पास बहुत जगह है, उसका क्या है वहाँ पर नेचुरल एनवायरनमेंट मिल पा रहा है उसको, जिस एनवायरनमेंट में वो रहता था, उसका हैबिटेट था जो, वहाँ वो रह पा रहा है, तो उस जगह को हम क्या कहेंगे, इन सीटू कहेंगे। उस उस तरीके के कंजर्वेशन को क्या कहेंगे हम यहाँ पर, इन सीटू कहेंगे। तो इन सीटू क्या है, अगर हम उसका उस, उसका हैबिटेट प्रोवाइड करा पा रहे हैं। अब हमने उसको क्या रख दिया, जंगल से उठा के हमने कहाँ रख दिया, जू में रख दिया, ठीक है, जूलॉजिकल गार्डन में रख दिया, ठीक है, जू में रख दिया अगर उसको हमने, तो वहाँ पर क्या होने वाला है, वहाँ पर क्या हो जाएगा, उसको हम कहेंगे कि वो कैसा है अब, एक्स सीटू, एक्स सी टू यहाँ पर कंजर्वेशन उसका हो रहा है। तो बात समझ में आ रही होगी आपको। अगर उसका हैबिटेट उसको दे दिया जाए, यानी कि उसको जैसे हमने नेशनल पार्क में रख दिया, तो उस तरीके के कंजर्वेशन को हम कहेंगे क्या है, उस तरीके के कंजर्वेशन को कहेंगे वो है इन सीटू कंजर्वेशन। और अगर हमने उसको क्या रख दिया, कहीं बंद जगह, जिस तरह से जू वगैरह हो गया, जैसा उसका हैबिटेट है नहीं, ज़बरदस्ती हम उसको क्या कर रहे हो, संरक्षण करने के लिए वहाँ रख रहे हैं, तो उस तरीके का यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसको कहेंगे हम एक्स सीटू। बात समझ में आती है, तो कर लेंगे इसको। यहाँ पर जो बायोस्फीयर रिजर्व है, जयमंडल नीचे है बायोस्फीयर रिजर्व, ये भी क्या है यहाँ पर इन सीटू कंजर्वेशन का यहाँ पर एग्जाम्पल है, ठीक है ना। उसका हम वहाँ पर हैबिटेट प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, how many fundamental force forces are existing in nature. प्रकृति में कितने मौलिक बल विद्यमान हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका जो ए है राइट आंसर होने वाला है। चार प्रकार के मौलिक बल, fundamental forces are existing in nature. तो कौन कौन से है वो डायरेक्टली बता देता हूँ आपको। यहाँ पर एक तो हमारे पास कौन होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। सेकेंड वन इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक <coughs> जो फोर्स होता है, फोर्स है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जिसको कहा जाता है, वो सेकेंड वन हो जाता है। थर्ड हमारे पास होते हैं स्ट्रॉन्ग यहाँ पर इंटरेक्शंस, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस होते हैं, वो भी यहाँ पर थर्ड टाइप हो जाता है मौलिक बल का, फंडामेंटल फोर्स का। And fourth one is weak interaction, चौथा क्या है, वीक इंटरेक्शन। तो चार तरीके के हमारे पास क्या हो चुके हैं यहाँ पर फंडामेंटल फोर्सेस हो चुके हैं। इनके बारे में अगर डिटेल में आपको जानना आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये <clears throat> यहाँ पर हम कर लेते हैं इसको, चार तरीके के यहाँ पर मौलिक बल विद्यमान होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमसे क्या कहता है, आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आपके लिए। इसको देखो, Which among of the following is regarded as an application of the convex mirrors? और मैंने आपको कहा था कि उत्तल दर्पण यानी कॉन्वेक्स मिरर का यूज कहाँ पर किया जाता है। हम मैंने आपको बोला था कि कैसे याद रखेंगे इसको, याद रखेंगे इसको कि जो कार होती है उस पर वैक्स करते हैं। कार पे क्या करते हैं, वैक्स करते हैं, चमकाने के लिए कार को वैक्स करते हैं। तो वैक्स हमारा क्या हो जाता है, कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स मिरर। तो गाड़ियों में क्या होता है, रियर व्यू मिरर्स। गाड़ियों में क्या करते हैं हम, रियर व्यू मिरर्स होते हैं हमारे पास। तो रियर व्यू मिरर्स के लिए हम क्या यूज करते हैं यहाँ पर, कॉन्वेक्स मिरर का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। आसानी से इस क्वेश्चन को भी आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ते हैं उसकी ओर। Rhizobium in root modules nodules is a, जो मूल ग्रंथिकाएं होती हैं, जो जड़ों में ग्रंथिकाएं होती है, उसमें राइजोबियम एक क्या है, क्या <coughs> है, क्या कौन सा जीवाणु है? तो ये होता है हमारे पास नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु होता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है। नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया का मतलब क्या हुआ, नाइट्रोजन को फिक्स करने का मतलब क्या है, जैसे वायुमंडल में हमारे पास क्या एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन गैस प्रेजेंट रहती है। अब ये क्या करते हैं, वहाँ से नाइट्रोजन गैस को लेते हैं और किस चीज़ के रूप में, यहाँ पर जो हमारे क्या है जड़ों में, जड़ों या मिट्टी के लिए, मिट्टी के लिए नाइट्रोजन से रिलेटेड जो भी कंपाउंड्स इंपॉर्टेंट होते हैं उन चीज़ों में यहाँ पर ये क्या कर देते हैं, उसको चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाने वाला है। आई थिंक ये पहले भी आया था क्वेश्चन, हम कर चुके हैं इसको। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, What is the expansion of PAR in terms of energy flow in the ecosystem? ये जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें ऊर्जा का प्रवाह के संदर्भ में PAR का पूर्ण रूप क्या है, PAR का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी देखिए, ऑप्शन नंबर डी में आपको क्या देखने को मिलता है, photosynthetically active radiation. Photosynthetically active radiation का मतलब क्या हुआ, तो देखो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन का मतलब हुआ कि वो रेडिएशन जो फोटोसिंथेसिस के लिए यूज होने वाला है, जो फोटोसिंथेसिस के लिए यहाँ पर यूज हो सकता है, यूज होने लायक है, वही क्या कहलाएगा यहाँ पर, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन कहलाएगा। यानी कि हमको पता है सूर्य के प्रकाश का जो रेडिएशन हो, यानी कि सूर्य में जो रेडिएशन होता है, जो हमारे पास एनर्जी के रूप में आता है, सूर्य के प्रकाश का जो रेडिएशन होता है वहाँ पर बहुत चीज़ें होती है, उसकी काफ़ी लंबी रेंज होती है। हमको पता है रेडियो वेव से लेकर कहाँ तक होता है, रेडियो वेव से लेकर आपके पास गामा रेज, कॉस्मिक रेज, इतनी ये एक रेंज होती है बहुत लंबी। बट उसमें से सारी की सारी रेडिएशन तो हमारे किसके लिए यहाँ पर फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ नहीं हो सकती। तो एक स्मॉल रेंज होती है, बहुत कम रेंज होती है जो यूज होती है एज अ फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस के लिए प्रयोग हो सकती है। तो उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन कह पाते हैं, ठीक है ना। आई थिंक ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कहने वाला है, When magnesium and hydrochloric acid react they produce। जब मैग्नीशियम और हाइड्रोक्लोरिक एसिड यहाँ पर क्या करते हैं, अभिक्रिया करते हैं, तो वहाँ पर क्या उत्पन्न होता है, सबको पता है यहाँ पर क्या उत्पन्न होने वाला है। एक तो मैग्नीशियम क्लोराइड बन जाएगा, और मैग्नीशियम क्लोराइड के साथ साथ हमको पता है ये क्या है, एक, एक मेटल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक एसिड है, और जब मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पर रिलीज होती है। आई थिंक आप सभी को ये पता होगा। तो यहाँ पर क्या बनने वाला है, यहाँ पर हाइड्रोजन गैस निकलने वाली है, और यहाँ पर क्या होने वाला है, मैग्नीशियम क्लोराइड बनने वाला है। क्या बनने वाला है, magnesium chloride and hydrogen gas यहाँ पर निकलने वाली है। आई थिंक आपको ये बात समझ में आती होगी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखा जाए, electrolysis of molten sodium chloride leads to the formation of, पिघले हुए सोडियम क्लोराइड के विद्युत अपघटन का निर्माण हो से किसका निर्माण होता है, ठीक है, विद्युत अपघटन से किसका निर्माण यहाँ पर होने वाला है वो हमको बताना है। सोडियम क्लोराइड यानी कि NaCl, NaCl का इलेक्ट्रोलाइसिस होने का मतलब इसमें से हम क्या करते हैं, मोल्टन जो ये गला हुआ क्या है, पिघला हुआ NaCl हमारे पास, पिघला हुआ NaCl है, इसमें से हम क्या कर देंगे यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो ये अपने आयंस में टूट जाता है। आयंस में टूटने के कारण यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रोड्स होंगे, ठीक है, अब इतना ज़्यादा डीप घुसने की जरूरत नहीं आपको इसमें, डायरेक्टली याद रख सकते हैं आप इसको कि यहाँ पर जो सोडियम है, सोडियम अलग होगा, क्लोरीन अलग होगा, सोडियम मेटल बन जाएगा हमारे पास, क्लोरीन गैस के रूप में निकल जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन हमको क्या कह रहा है, यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये तो निकलेगा नहीं, सोडियम और हाइड्रोजन ये भी नहीं, सोडियम और क्लोरीन, तो सोडियम और क्लोरीन जो ऑप्शन नंबर सी में आपको देखने को मिल रहा है, सोडियम एंड क्लोरीन, यहाँ पर सोडियम मेटल के रूप में चला जाएगा, क्लोरीन गैस के रूप में निकल जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई थिंक आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, ये आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन होने वाला आपके लिए। ये वाला क्वेश्चन देखो, which one is an automobile exhaust gas that causes major respiratory problems, यानी कि ऑटोमोबाइल जो हमारे पास गाड़ियां वगैरह होती हैं उनसे निष्कासित होने वाली गैस कौन सी है जो मुख्य श्वसन समस्याओं का कारण बनती है। आपको डायरेक्टली याद रखना है इसको, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड वो गैस है, कौन सी गैस जो यहाँ पर मुख्य श्वसन समस्याओं का कारण बनती है, ठीक है ना। यहाँ पर हमारे रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स का यहाँ पर कारण बनती है, कौन बनती है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। कहाँ से यहाँ पर निकलती है, ऑटोमोबाइल से निकलती है, यानी कि जो वाहन वगैरह होते हैं, व्हीकल्स वगैरह होती हैं, उनसे निकलती है। कर लेंगे इसको। <clears throat> अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखा जाए, the salt tolerant plants of tropical and sub tropical in Intertidal intertidal regions are called. उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय अंतर्ज्वारीय क्षेत्रों में के लवण सहिष्णु पौधे को कहा जाता, पौधों को कहा जाता है। आई थिंक आपको ये समझ में आ जाए, आ गया होगा क्वेश्चन। देखो कहाँ जा, देखो खारे पानी वाली जगहें जो होती हैं वहाँ पर जो पौधे होते हैं, ठीक है, उनको क्या कहा जाता है आपको पता होगा। तो यहाँ मैंग्रोव वन के बारे में आपने सुना होगा। तो मैंग्रोव <coughs> वन होते हैं, जो मैंग्रोव यहाँ पर वनस्पतियाँ हैं वो क्या होती हैं यहाँ पर, किसके प्रति टॉलरेंट होती हैं, किसके प्रति टॉलरेंट होती है, तो साल्ट, साल्ट यानी कि खारे पानी वगैरह के ये जो एरिया होते हैं वहाँ पर ये आसानी से उग सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंग्रोव वाले वनस्पति जो है इसका राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है, option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, where is Salim Ali national park located. Salim Ali राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में। तो Salim Ali national park is located in Jammu and Kashmir, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखा जाए यहाँ पर क्या कह रहा है हमसे, which of the following is not an example of compounds formed by combination of group 12 and 16 of modern periodic table. देखो ये वैसे तो आपके लिए आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन होना चाहिए था, फिर भी कर लेते हैं। देखो आ, <clears throat> क्या कह रहा है, ग्रुप 12 की बात हो रही है, ग्रुप 12 एंड ग्रुप 16। अब आपको ग्रुप 12 और ग्रुप 16 पता ही नहीं होगा यार, कैसे कर लेंगे फिर इसको, ठीक है ना। तो यहाँ पर बात आती है हमारे पास, तो ये पता नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए को लेकर चलो सीधे, ऑप्शन नंबर ए को लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर हमको पता है ग्रुप क्या है, आ, गैलियम। आपको पता होगा यहाँ पर आलू क्या था हमारे पास, बैंगन, कैसे याद रखा था हमने इसको, वो बैंगन आलू गाजर इन थैला, बैंगन आलू गाजर इन थैला हमने करा था। यहाँ पर बात आती है ग्रुप 13 होता है हमारे पास, ठीक है ना। इसके बाद वाला ग्रुप क्या आता है, एक और यहाँ पर देख लेते हैं। और पाकिस्तान क्या था हमारे पास, रुको, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, सब भिखारी, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, ग्रुप 13 है, और ये हमारे पास होता है ग्रुप 15। तो ये हमने काफ़ी बार याद कर लिया है अभी तक तो, ठीक है ना। तो यहाँ ग्रुप 13 ग्रुप 15 को हम तो आसानी से याद कर सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर देखो ग्रुप 13 का एलिमेंट है गैलियम और ग्रुप 15 का एलिमेंट है यहाँ पर आर्सेनिक, ठीक है ना। अरे वो पूछ क्या रहा है, ग्रुप 12 और ग्रुप 16 का बनने वाला यौगिक। तो ये बाकी के सारे के सारे ग्रुप यहाँ पर क्या है, ग्रुप 12 और 16 के हैं, बट यहाँ पर जो हमारे पास क्या आ रहा है जी ए एंड ए एस, ये वाला आपका ग्रुप 13 एंड ग्रुप 15 से मिलकर बनने वाला है आंसर है आपका। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट आंसर हमारे पास हो जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कहने वाला है, what is the magnitude of displacement of a girl skating on a circular ice ground of radius. एक सर्कुलर आइस ग्राउंड है, ठीक है, ये सर्कुलर आइस ग्राउंड है। यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, एक लड़की है स्केटिंग कर रही है और एक एज से दूसरे एज तक जाती है सीधे, क्या करे, ground and reaches a point क्या है, diametrically opposite to the edge. तो क्या व्यास के परिता, ये जाती है व्यास, जो इसका क्या डायमीटर है, डायमेट्रिकली जाती है सीधे। तो यहाँ पर इसकी उसने रेडियस बोल दी 200 मीटर है। रेडियस कितनी है, रेडियस उसने 200 मीटर बोल दी, यहाँ से यहाँ तक रेडियस हो जाएगी हमारे पास, तो रेडियस 200 मीटर हो गया। अब वो कह रहा है कि इसने जब यहाँ से यहाँ तक जाएगा तो टोटल डिस्टेंस ये हमारे पास हो जाएगी, और ये एक स्ट्रेट लाइन है। और डिस्प्लेसमेंट किसे कहा जाता है, डिस्प्लेसमेंट कहा जाता है स्ट्रेट जो यहाँ पर मिनिमम डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक, तो मिनिमम डिस्टेंस जो हमारा अगर डायमीटर के अलोंग आ रही हो तो सबसे मिनिमम डिस्टेंस यही होने वाला है। और कितना डिस्टेंस है, अगर रेडियस 200 मीटर है तो इधर भी 200 मीटर होगा, तो दो रेडियस मिलकर ये पूरा क्या हो जाएगा, उसका डायमीटर हो जाएगा। तो टू टाइम्स रेडियल डायमीटर होता है तो यहाँ पर 400 मीटर हमारे पास आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा इसका, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कर लेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका question number 83, what is the atomic number of an atom that has 4 protons. Atomic number किससे बताते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन से बताते हैं, तो 4 प्रोटॉन्स डायरेक्टली कर लेंगे इसको, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है। अगला क्वेश्चन देखा जाए, the reason behind the origin of chemical energy in participating in the reaction that is of the molecule. तो यहाँ पर बात कर रहा हूँ केमिकल एनर्जी की, तो केमिकल एनर्जी बनने का कारण, केमिकल एनर्जी का कारण क्या है, केमिकल एनर्जी आ कहाँ, रिएक्शन में जो एनर्जी निकल के आ रही है वो केमिकल एनर्जी होती है, और वो आ कहाँ से रही है उसका कारण क्या है, डिफरेंट मासेज है, डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज है, डिफरेंट बाइंडिंग एनर्जी है, या फिर डिफरेंट इलेक्ट्रॉन वैलेंसीज है। <clears throat> तो आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आती होगी कि जब भी क्या होता है, यहाँ पर हमारे पास क्या होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, मॉलिक्यूल्स है, कुछ कंपाउंड्स है। कंपाउंड यहाँ पर क्या हो रहे हैं, एक एक जो एलिमेंट्स के बीच में यहाँ पर क्या बनेंगे, बॉन्ड्स बनेंगे। तो एलिमेंट्स के बीच में जब यहाँ पर बॉन्ड बने होते हैं तो कुछ बॉन्ड यहाँ पर वीक बॉन्ड होते हैं, कुछ बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर जो कंपाउंड है उनके वीक बॉन्ड टूटकर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन रहे हैं, तो कभी भी जब स्ट्रॉन्ग वीक से स्ट्रॉन्ग बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है तो वहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है। तो यहाँ पर किस चीज़ का बात आ रही है, तो उनकी यहाँ पर क्या different binding energies, different binding energy जहाँ पर राइट आंसर होने वाला है, क्योंकि जब क्या होता है यहाँ पर वीक क्या है, जब वीक बॉन्ड है तो वहाँ पर बॉन्ड एनर्जी उनकी कम होगी, जब यहाँ पर क्या है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड तो उनकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर बात समझ में आ रही होगी आपको कि इसका कारण क्या होने वाला है, डिफरेंट बाइंडिंग एनर्जी होने वाला है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं वो हमसे क्या कह रहा है, what is the common name of, अब देखो यहाँ पर क्या है सी थ्री, ये एच एट है, एट कर लेना इसको, ठीक है, क्या है C three H eight, C three H eight O three, C three H eight O three. इसका यहाँ पर सामान्य नाम बताना हमें क्या होता है, तो C three H eight O three क्या होता है, देखो C H two O H, C H O H, C H two O H. यहाँ पर बात करें कार्बन गिनो, एक दो तीन कार्बन, तीन कार्बन हो गए, ऑक्सीजन तीन, एक दो तीन, तीन ऑक्सीजन हो गए, हाइड्रोजन कितने आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हाइड्रोजन हो गए। तो ये जो कंपाउंड है इस कंपाउंड को कहा जाता है ग्लिसरॉल। इसको क्या कहा जाता है, ग्लिसरॉल कहा जाता है। और आपसे क्वेश्चन एक और भी पूछ सकता हो कि C H two O H और सी एच टू ओ एच, यानी कि अगर इसका फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पर सी एच टू एच, तो कार्बन दो हो गए तो सी टू, उसके बाद क्या आ गया हमारे पास एच कितने हैं, दो और दो चार और दो छः, एच सिक्स और ओ टू। तो ये C two H six O two, इसका नाम पूछे आपसे तो इसका नाम हो जाएगा हमारे पास इथाइलिन ग्लाइकोल। तो इथाइलिन ग्लाइकोल जो ऑप्शन आपका बी दे रखा है इसका नाम है ethylene glycol, C two H six O two. तो ये भी आप याद रख लेना, ठीक है ना। तो अभी जो हमारा ऑप्शन नंबर क्या है इसका राइट आंसर क्या होने वाला है, ग्लिसरॉल होने वाला है। ग्लिसरॉल का फॉर्मूला होना होता है हमारे पास यहाँ पर C three H eight O three. कर लेंगे इस वाले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर which is the medical instrument used for listening through sound produced within the body, mainly heart and lungs। तो आपने देखा होगा कि हमारा का धक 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 कर रहा है दिल, ठीक है ना, यहाँ पर हमारा हृदय फेफड़े आवाज़ें कर रही हैं यहाँ पर। तो अब यहाँ पर क्या लगाएगा डॉक्टर? डॉक्टर के गले में क्या रहता है, सबको पता है क्या रहता है, स्टेथोस्कोप रहता है। स्टेथोस्कोप से ही तो सारी आवाज़ें सुनता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, <coughs> कौन है वो, हु इज, यहाँ पर कौन है, is a sensitive device that was used by Henry Cavendish to measure the very feeble, feeble मतलब बहुत दुर्बल, बहुत दुर्बल गुरुत्वाकर्षण बल को मापने के लिए जिसका प्रयोग किया था उसने, कौन सा यहाँ पर वो था। तो यहाँ पर टोरिजन बैलेंस, डायरेक्ट याद कर लेंगे इसको। टोरिजन बैलेंस एक डिवाइस था जिसका उसने यूज किया था, ठीक है ना, किस चीज़ के लिए, दुर्बल गुरुत्वाकर्षण बल को मापने के लिए। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Himgiri is a disease resistant variety of, जो हिमगिरी है रोग प्रतिरोधी किस्म है, किस चीज़ की किस्म है, यहाँ पर बकरी की, मुर्गी की, मक्के की, गेहूं की। तो ये ऑप्शन नंबर डी आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर वीट गेहूं की नस्ल है, गेहूं की किस्म है, ठीक है ना, गेहूं की किस्म है, कौन सी, रोग प्रतिरोधी किस्म है, क्या नाम है उसका, हिमगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, which of the following has evolved into reptiles, कौन थे वो जो रेप्टाइल्स में इवॉल्व हुए, रेप्टाइल से पहले कौन थे। तो यहाँ पर बात आती है एम्फीबियंस की। तो एम्फीबियन को क्या कहते हैं, एम्फीबियन यानी कि जो जमीन पर भी रह सकता है, पानी में भी रह सकता है, जमीन पर भी रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं। और एम्फीबियन क्या हुए, इवॉल्व होके किस में चेंज हुए, यहाँ पर रेप्टाइल्स में। तो रेप्टाइल के एंसिस्टर कौन है, तो रेप्टाइल के एंसिस्टर यहाँ पर एम्फीबियंस है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आपके लिए, ये वाला देखो, which of the following has a complete digestive system, इनमें से किसके पास पूर्ण पूर्ण पाचन तंत्र होता है, पोरीफेरा के पास, प्लेटीहेल्मिन्थीस के पास, या एस्केहेल्मिन्थीस के पास, या टीनोफोरा के पास। तो अगर आप लोगों ने यहाँ पर क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा, उसका किस चीज़ का क्लासिफिकेशन बोल रहा हूँ मैं, आपने एनिमल किंगडम पढ़ा हो, एनिमल किंगडम में यहाँ पर आपने उसका <coughs> यहाँ पर देखा होगा कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। तो वहाँ पर आपने देखा होगा जो एस के हेलमिन्थीस होता है, एस के हेलमिन्थीस के पास क्या होता है, यहाँ पर पूर्ण पाचन तंत्र होता है और इनके पास पूर्ण पाचन तंत्र नहीं होता। तो आपको जो किंगडम्स हैं सारे के सारे पढ़ने हैं। हमने देखा डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म नाम का चैप्टर है, कौन सी क्लास में, नाइन्थ में, नाइन्थ के एनसीईआरटी में दिया गया है। आपको पूरा चैप्टर पढ़ लेना है, उसमें से क्वेश्चन बन सकता है आपके पास एग्जाम में, ठीक है ना। तो यहाँ पर मोस्ट यहाँ पर लगता है कि इस बार बनेगा क्वेश्चन, क्योंकि हमको का, का, बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिला है अभी तक, तो इस बार यहाँ पर क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, what is the position of the image formed if a bus is located at five metre from a con convex mirror with a radius of curvature of three metre. क्या कह रहा हूँ, एक कॉन्वेक्स मिरर है हमारे पास, कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है। यहाँ पर इसको, इसका क्या है, यहाँ पर कितना मीटर की वक्रता त्रिज्या है इसकी, ये इसका फोकस हो गया, ये इसका वक्रता त्रिज्या हो गया। बात करें इसकी, फाइव मीटर है यहाँ पर डिस्टेंस किसकी, ये हमारे पास यू, यू हमारे पास क्या है, यू है हमारे पास फाइव मीटर, फाइव मीटर है तो लेफ्ट साइड में है तो माइनस में हो जाएगी, तो यू की वैल्यू आने वाली है मेरे पास minus five, minus five metre, minus five metre हो जाएगी यू की वैल्यू। इधर सेंटर ऑफ कर्वेचर कितना है इसका, थ्री मीटर, तो इसके लिए मैं एफ निकालूँ तो थ्री बाई टू आ जाएगा, F is equal to three by two आ जाएगा मेरे पास एफ, ठीक है ना, हो जाएगा थ्री बाई टू एफ, क्योंकि क्या होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर का आधार होता है, तो यहाँ पर आ, ये वाला आ जाएगा मेरे पास। अब यहाँ पर देखो रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं उसको, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर तो पॉइंट हो गया, ये radius of curvature three metre हो गया, तो उसका हाफ यहाँ पर फोकस आ जाएगा हमारे पास। तो अब क्या पूछ रहा है आपसे, वो यहाँ पर पूछ रहा है कि निर्मित प्रतिबिंब प्रतिबिंब की स्थिति, जो यहाँ पर प्रतिबिंब है वहाँ पर उसकी स्थिति बतानी है हमें, तो क्या होने वाला है। तो यहाँ पर देखें तो हमारे पास फॉर्मूला था one upon U plus one upon V equal to one upon F होता है, इतना आई थिंक आपको पता होगा। तो फिर यहाँ पर कैसे रख देंगे, यू को वैल्यू रख देंगे वन अपॉन माइनस फाइव और प्लस वन अपॉन वी हमको निकालना है, और एफ हो जाएगा वन अपॉन कितना आ रहा है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू को मैं क्या कर सकता हूँ, वन बाई है तो टू बाई थ्री आ जाएगा मेरे पास, डायरेक्ट टू बाई थ्री हो जाएगा। अब यहाँ से मुझे क्या निकालना है, यहाँ से मुझे वी की, ये वी की वैल्यू निकालनी है, तो वन अपॉन वी आ जाएगा मेरे पास two by three plus one by five, two by three plus one by five, और ये कितना आने वाला है, ये आ जाएगा मेरे पास पाँच या पंद्रह, ऊपर कितना आ जाएगा मेरे पास पाँच दूनी दस और तीन तेरह, तेरह आ जाएगा। ये किसकी वैल्यू आ रही है, वन अपॉन वी की वैल्यू आ रही है। यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, वी की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास पंद्रह बटे तेरह, पंद्रह बटे तेरह को करता हूँ मैं सॉल्व, तो तेरह एकम तेरह बचा मेरे पास तेरह एकम तेरह, और यहाँ पर तेरह पंजे पैंसठ, ठीक है ना, इतना आ जाएगा यहाँ पर। तो ये क्या आ जाएगा, मीटर में आ जाएगी मेरे पास वैल्यू, तो 1.15 मीटर आने वाला है मेरे पास बिहाइंड द मिरर। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, राइट आंसर हमारा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप कर लेंगे, ठीक है ना, सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, which of the following units is use to measure the thickness of ozone layer. Ozone layer की थिकनेस मापने के लिए यहाँ पर कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है, डायरेक्टली याद रखेंगे डॉप्सन का यहाँ पर यूज किया जाता है, किस चीज़ के लिए, ओजोन परत की मोटाई को मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
ये क्या कह रहा है, which of the which is the largest mangrove forest in the world. Mangrove forest सबसे बड़ा कौन सा है? सबको पता है कौन सा है यहाँ पर, सुंदरबन। सुंदरबन सबसे बड़ा क्या है यहाँ पर? मैंग्रोव वन है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं, which of the following natural phenomena not associated with tidal energy. जो यहाँ पर ज्वारीय ऊर्जा होती है उससे प्राकृतिक कौन सी परिघटना जो संबंधित नहीं है? सबको पता है सन की ग्रेविटेशनल पुल ये भी होता है, मून ग्रेविटेशनल पुल इसके कारण भी यहाँ पर टाइडल एनर्जी के से रिलेटेड है, और कंडेंसेशन इन ये क्या है तीसरा, अर्थ रोटेशन, अर्थ रोटेशन भी इससे एसोसिएटेड होता है। बट जो क्या है यहाँ पर कंडेंसेशन इन इक्वेटर, भूमध्य रेखा में संघनन, ये इससे एसोसिएटेड नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, टाइडल एनर्जी से संबंधित नहीं है, ये तीनों टाइडल एनर्जी से यहाँ पर संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखें यहाँ पर, what is the force acting in a linear linear motion compared to that of a rotational motion about an axis. तो हमने कहा था यहाँ पर कि अगर फोर लीनियर मोशन में जैसे फोर्स होता है वैसे ही यहाँ पर जो कौन सा है रोटेशनल मोशन है उसमें टॉक टॉ होता है, टॉर्क। ठीक है, एफ मतलब फोर्स और यहाँ पर रोटेशनल मोशन में टॉर्क होता है, टॉर्क जिसको बल आघूर्ण कहा जाता है। एफ क्या हो गया, फोर्स यानी कि बल, और टॉर्क मतलब यहाँ पर क्या हो जाता है, बल आघूर्ण। बल आघूर्ण नाम से ही पता चल रहा है, तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा आपके पास, टॉर्क यानी कि बल आघूर्ण, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है ये वाला, question number 98। Yes, the soft iron core on which a current carrying coil is wound along the other coils of an electromagnet that enhance the power of the motor is called. नरम लोहे की कोर जिस पर एक विद्युत धारावाही कुंडल एक विद्युत चुंबक के अन्य कुंडल के साथ कुंडलित होता है जो मोटर की शक्ति को बढ़ावा देती है, उसे कहा जाता है। तो उसको कहा जाता है यहाँ पर आर्मेचर। आर्मेचर सर्च मार के देख लेना आर्मेचर क्या होता है, ठीक है ना, एक इंस्ट्रूमेंट दिखेगा आपको, उसके अंदर वो तार लिपटी लिपटी रहेगी उसके पास, ठीक है, तो देख लेना इसको क्या होता है आर्मेचर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, which of the following is the SI unit used to express the amount of substance. पदार्थ की मात्रा को व्यक्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से एसआई यूनिट का उपयोग किया जाता है? सबको पता है पदार्थ की मात्रा को मोल से यहाँ पर बताते हैं हम, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आज के लिए और इस पेपर का सबसे आखिरी क्वेश्चन यहाँ पर question number hundred, which of the following was a sugar cane breed originally grown in North India but had poor sugar content and yield. निम्नलिखित में से गन्ने की कौन सी किस्म थी जो मूल रूप से उत्तर भारत में उगाई जाती थी लेकिन उसमें चीनी की मात्रा बहुत कम, चीनी की मात्रा बहुत कम और उसकी उपज भी कम थी, तो वो हटा दी, उसको यूज करना बंद कर दिया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको देख, देखने को मिल रहा होगा, सैकेरम बारबेरी। सैकेरम बारबेरी वो किस्म थी जो क्या थी, मूल रूप से उत्तर भारत में उगाई जाती थी, लेकिन उसमें क्या था यहाँ पर शुगर कंटेंट भी बहुत कम था, उसकी उपज भी बहुत कम थी, तो हमने उसको छोड़ दिया। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आज का पेपर ये पूरा होता है। इससे अगला पेपर आपका है बाईस, यस, जो इक्कीस तारीख को शायद आपके पेपर नहीं हुए थे, इक्कीस जुलाई को।
तो 22 जुलाई को आपके पास दोनों शिफ्ट में पेपर हुए थे, तो इसके बाद 22 जुलाई वाला पेपर हम सॉल्व कर लेंगे। इसका पीडीएफ मैं आपको telegram channel पर प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप लोग अभी तक telegram channel से नहीं जुड़े हैं तो सर्च मार लेना टेलीग्राम पे, Zero Chemistry नाम से आपको चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर इससे रिलेटेड जो भी वीडियो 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 की pdfs हैं वो सब आपको प्रोवाइड करा दी जाती है। जब ये कंप्लीट हो जाता है कोई पेपर हम पूरा सॉल्व कर ले तो उसके बाद उसकी पीडीएफ भी वहाँ पर मैं अपलोड कर देता हूँ। और जो आपके पास इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उस उससे रिलेटेड जो आपको इन्फॉर्मेशन देनी है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाती है। तो आप लोग सर्च कीजिएगा Zero Chemistry, आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।